अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ कि बेटे आप सब लोग खैर आफ़ियत से होंगे और उम्मीद करता हूँ कि आप सबकी तैयारी जो है वो अच्छी हो रही होगी। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी जो है वो गायबाना मदद फरमाए और आपके साथ जो है ना वो आपकी मेहनत से ज़्यादा जो है वो आपको सिला अता फरमाए। सो बेटे वेलकम करता हूँ आपको अपने यूट्यूब चैनल Online Teacher पर, जहाँ पर बेटे आज मैं इंशाल्लाह आप लोगों के साथ 10th class mathematics के गेस पेपर्स जो हैं वो 2023 के लॉन्ग क्वेश्चंस जो है ना उनको शेयर करूँगा, ठीक है। आ, इन लॉन्ग क्वेश्चंस को मैंने बेटे आ, तीन सेटों के अंदर जो है ना वो आ, लिखा हुआ है, ठीक है। तीन सेटों से मुराद क्या है बेटे कि पूरे पेपर पैटर्न के साथ मैंने जो है ना वो सॉल्व किया हुआ है। तो वीडियो की तफसील में जाने से पहले मैं आपको जो है ना कुछ लॉन्ग क्वेश्चंस के हवाले से बताना चाहूँगा, और वो ये बात कि आपको पता है कि क्वेश्चन नंबर जो फाइव है उसका ए पार्ट चैप्टर नंबर वन में से आता है, बी पार्ट बेटे आपका चैप्टर नंबर टू में से। इसी तरह जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है उसका ए पार्ट जो है वो चैप्टर नंबर थ्री में से और बी पार्ट चैप्टर नंबर फोर में से। क्वेश्चन नंबर सेवन का ए पार्ट जो है वो फाइव में से और क्वेश्चन नंबर सेवन का बी पार्ट जो है वो चैप्टर नंबर सिक्स में से आता है। इसी तरह बेटे जो आपका क्वेश्चन नंबर एट है उसका पार्ट नंबर जो ए है वो सेवन में से और क्वेश्चन नंबर एट का बी पार्ट जो है वो चैप्टर नंबर थर्टीन में से आता है। इसी तरह बेटे जो आपको पता है लॉन्ग क्वेश्चन जो कि कंपलसरी होता है करना, वो दो थ्योरम आते हैं आपको और दोनों में से आपने एक करना होता है। एक थ्योरम जो है वो चैप्टर नंबर नाइन में से आता है और दूसरा थ्योरम जो है वो चैप्टर नंबर ट्वेल्व में से आता है। जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में आपको बताया कि ये जो मैंने गेस पेपर तैयार किए हुए हैं बेटे, ये मैंने तैयार किए हुए हैं तरतीब के साथ पेपर पैटर्न के लिहाज से, ठीक है। तो मैं कोशिश करूँगा कि इंशाअल्लाह एक वीडियो जो है वो एक तरतीब के साथ जो है ना मैं आप लोगों के साथ पूरी बुक के जो है ना लॉन्ग क्वेश्चन शेयर कर सकूँ। ये भी पूरी बुक के इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन हैं, लेकिन इनको दूसरी फॉर्म के अंदर, ठीक है। बाकी इंशाअल्लाह मैं मज़ीद टाइम को ज़ाया किए बिना मैं शुरू करता हूँ बेटे। तो जो मैंने आपके सामने ये इस वक्त ओपन किया हुआ है, ठीक है, ये मैं इस वक्त जो मैंने वीडियो आपके सामने ओपन की हुई है, इसमें बेटे मैं आपको बताता चलूँ कि इसको मैंने किया किस तरह से हुआ है। ये देखें, ये मैंने कुछ आपके सामने यहाँ पर तरतीब दी हुई है, ठीक है। इस तरतीब के अकॉर्डिंग आपने पेपर पैटर्न जो है ना वो अपना सॉल्व करना है और इसी के तरतीब के मुताबिक जो है ना यहाँ मैंने ये बनाए हुए हैं। अब क्वेश्चन नंबर फाइव का जो ए पार्ट है बेटे वो <clears throat> एक्सरसाइज नंबर 1.4 का क्वेश्चन नंबर वन है, ठीक है। उसके बाद इसका बी पार्ट जो है वो एक्सरसाइज नंबर 2.3 का क्वेश्चन नंबर फाइव का पार्ट नंबर टू है, ठीक है। ये क्वेश्चन भी मैंने सामने लिखा हुआ है, ठीक है, ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो। उसके बाद बेटे ये क्वेश्चन नंबर सिक्स का ए पार्ट जो है वो चैप्टर नंबर थ्री में से और एक्सरसाइज नंबर जो है ना उसकी थ्री पॉइंट फोर और क्वेश्चन नंबर जो है नंबर टू का पार्ट नंबर सेवन, ठीक है, ये वाला आप देख लें, क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है। उसके बाद बेटे इसका बी पार्ट जो है वो एक्सरसाइज नंबर फोर पॉइंट टू और उसका क्वेश्चन नंबर जो है ना एट वाला, ठीक है, फोर पॉइंट टू और क्वेश्चन नंबर एट वाला। उसके बाद बेटे ये इसका क्वेश्चन नंबर जो सेवन का ए पार्ट है वो क्वेश्चन नंबर एक्सरसाइज नंबर जो है वो फाइव पॉइंट फाइव का क्वेश्चन नंबर जो है वो फाइव, ठीक है, और उसके साथ मेरे बच्चों ये आपके पास क्वेश्चन भी मैंने यहाँ पर नोट कर दिया हुआ है, ठीक है। और इसी तरह क्वेश्चन नंबर सेवन का जो ए पार्ट है, सॉरी बी पार्ट जो आपके पास है उसका आपने स्टैंडर्ड डेविएशन मालूम करना है और एक्सरसाइज नंबर सिक्स पॉइंट थ्री उसका क्वेश्चन नंबर जो है ना वो फाइव का पार्ट नंबर टू, ठीक है, ये सामने मैंने आपके क्वेश्चन भी लिख दिया हुआ है, ठीक है जी। उसके बाद बेटे क्वेश्चन नंबर एट है, उसका A part exercise number seven point four question number twenty four, ठीक है, ये आपके सामने यहाँ पर मैंने जो है ना वो लिख दिया हुआ है। फिर उसके बाद इसका बी पार्ट जो है वो एक्सरसाइज नंबर थ्री थर्टीन पॉइंट थ्री में से और इसका जो बी पार्ट है, ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर नाइन उसका बनता है, तो ये वाला क्वेश्चन आप देख लें, यहाँ पर आपके सामने स्टेटमेंट लिखी हुई है। उसके बाद बेटे क्वेश्चन नंबर नाइन है, मैंने जैसा कि आपको बताया कि इसके दो पार्ट होते हैं और दोनों में से हमने एक जो है ना वो करना होता है, तो उसी के अकॉर्डिंग जो है ना ये सारे के सारे गेस पेपर जो है ना वो बनाए गए हैं, ठीक है। इसका मैंने थ्योरम नंबर तो नहीं लिखा, लेकिन आप इसकी स्टेटमेंट पढ़ लें। A straight line draw from the center of a circle to bisect a chord which is not a diameter is perpendicular to the chord। और उसके बाद इसका दूसरा जो थ्योरम है, दूसरा part, any two angles in the segments of a circle are equal, ठीक है, एक नाइन में से और एक ट्वेल्व में से। उसके बाद बेटे इसका set number two, set number two के अंदर बेटे इसका क्वेश्चन नंबर फाइव का जो ए पार्ट है वो एक्सरसाइज नंबर 1.4 उसका क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है, ये मैंने आपके सामने यहाँ पर आ, लिख दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद इसका B part exercise number 2.1 और उसका क्वेश्चन नंबर जो थ्री है, स्टेटमेंट ये आपके सामने लिखी हुई है, ठीक है, सारी ये स्टेटमेंट लिखी हुई है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का ए पार्ट जो है वो आपके सामने एक्सरसाइज नंबर 3.6 और क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट नंबर जो सिक्स है, ठीक है, ये आपके सामने क्वेश्चन जो है ना लिखा हुआ है। इसका बी पार्ट आपके पास एक्सरसाइज नंबर 4.3 और क्वेश्चन नंबर उसका वन, ठीक है, ये क्वेश्चन आपके सामने नोट है। आ, उसके बाद बेटे क्वेश्चन नंबर सेवन है, उसका ए पार्ट जो है वो एक्सरसाइज नंबर 5.2, ठीक है, उसका क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट नंबर जो है ना एट वाला, ये देख लें आप लोग, ये आपके, आपके सामने क्वेश्चन जो है वो नोट है।
बी पार्ट जो है वो क्वेश्चन नंबर सेवन का बेटे exercise number six point three question number four और उसका आपने रेंज और स्टैंडर्ड डेविएशन जो है ना वो मालूम करना है, ठीक है जी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर एट है बेटे, क्वेश्चन नंबर एट के अंदर प्रूव आपने करना है एक्सरसाइज नंबर जो है वो सेवन पॉइंट फोर और क्वेश्चन नंबर उसका इलेवन, ठीक है, ये आपके सामने इस वक्त मैंने लिख दिया है। उसके बाद इसका बेटे बी पार्ट है, तो बी पार्ट मेरे बच्चों आपने इसमें क्या करना है, draw the two equal circles of each radius 2.4 centimetre, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर जो भी बनता है ये आप लोग देख लीजिएगा, बाकी स्टेटमेंट आपके सामने लिखी हुई है। उसके बाद बेटे इसका क्वेश्चन नंबर जो नाइन है, ठीक है, जो कि होता तो थ्योरम का ही है, ठीक है, लेकिन इसमें मैंने कुछ थोड़ा सा मज़ीद अजाफी कर दिया था चैप्टर नंबर थ्री और फोर में से, तो ये आप लोग जो है ना वो लाजमी तौर पर कर लीजिएगा, ठीक है। मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि थ्योरम के अंदर आप गैस पेपर ना लें, ठीक है। थ्योरम आपको पता है कि चैप्टर नंबर नाइन के टोटल छः है और चैप्टर नंबर ट्वेल्व के बारह, तो आप सिर्फ चैप्टर नंबर नाइन के कर लें तो वो इनफ होंगे, ठीक है। ये आपके लिए गैस पेपर है, उसमें मैं सिर्फ आपको यही मशवरा दूंगा कि आप मेरा भाई उसके अंदर या जो भी मेरी आपी है बच्चा है वो थ्योरम के अंदर गैस पेपर किसी से भी ना ले, ठीक है। ये मेरा आपको मशवरा है, बाकी आगे देख लें आपके जैसे आपको बेहतर लगता है। और इसका जो बी पार्टी चैप्टर नंबर फोर में से ये देख ले, क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है। उसके बाद बेटे लास्ट पर सेट नंबर थ्री जो है ना वो आपके लिए बनाया गया हुआ है, तो उसका क्वेश्चन नंबर जो वन है उसका exercise number one point four question number three है, ठीक है। आप सोच रहे होंगे कि मैंने one point one, one point two, one point three में से कोई लॉन्ग नहीं दिया, तो वो भी मैं इंशाल्लाह जो इसका वीडियो का पार्ट टू होगा इंशाल्लाह उसके अंदर जो है ना आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगा। उसके बाद बेटे इसका B part exercise number two point one question number जो है ना वो थ्री वाला, ये आप लोग देख लें, ठीक है, ये वाला आप लोग देख लें। इसका क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है उसका A part exercise number three point six, ठीक है, और two point three point six, और उसके बाद बेटे इसका क्वेश्चन नंबर टू का पार्ट नंबर टू है, ये स्टेटमेंट आपके सामने लिखी हुई है, ये आप लोग देख लें। इसी तरह बेटे ये जो है ना वो बी पार्ट इसका partial fraction exercise number four point three और क्वेश्चन नंबर वन इसका। क्वेश्चन नंबर सेवन का ए पार्ट जो है वो फाइव पॉइंट टू में से क्वेश्चन नंबर टू का पार्ट नंबर फोर, ठीक है, ये स्टेटमेंट आपके सामने लिखी हुई है। डिमार्गन लॉ तो आप लोग लाजमी तौर पर कर लीजिएगा, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है, वो इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर पार्ट टू के अंदर आपके साथ शेयर करूँगा। उसके बाद बेटे इसका बी पार्ट है exercise number six point two question number जो है ना वो सेवन वाला, तो ये आप लोग जो है ना वो लाजमी तौर पर इनको कर लें, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर एट का जो है ना ए पार्ट वो एक्सरसाइज नंबर सेवन पॉइंट फोर और उसका क्वेश्चन नंबर जो है ना वो ट्वेंटी, ये लाजमी तौर पर कर लें।
उसके बाद बेटे ये इसका बी पार्ट है, तो बी पार्ट में आपने एक्सरसाइज नंबर 13.2 क्वेश्चन नंबर जो है ना 4, ठीक है, और एट द एंड बेटे क्वेश्चन नंबर 9 है। तो थ्योरम क्या है, तो वो आप लोग थ्योरम मैंने आपको शुरू में ही बताया, तो थ्योरम आप लोग कोशिश करें कि वो चैप्टर नंबर 9 के बस कर ले जो 6 बनते हैं, ठीक है। उसके अलावा आप लोग थ्योरम ना कोई करें, चाहे चैप्टर नंबर 12 के आप छोड़ दें, वो सारे ही कर लें ताकि वो ही आपके जो है ना वो गेस पेपर होंगे, ठीक है। उसके अलावा आप उसमें कोई सिलेक्टिव काम ना करें, तो मेरा यही मशवरा, नाकस मशवरा आपको यही है कि उसमें आप टाइम जो है ना वो ज़ाया ना कीजिएगा गेस पेपर के अंदर, वो लाजमी तौर पर सारे के सारे आप लोग कर लें। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि बेटे आप लोगों को वीडियो की जो है ना वो समझ आ गई होगी, और इसमें आप लोगों ने ये जो मैंने आपके साथ ये शेयर किया है, ठीक है, ये जो मैंने आपके साथ यहाँ पर ये शेयर किया हुआ है, ये आप लोग लाजमी तौर पर नोट कर लें। इसी तरतीब के साथ जो है ना आपका 2023 का जो पेपर है वो इंशाल्लाह आएगा। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना आप लोग बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, और इसका पार्ट 2 जो है ना वीडियो का लाजमी तौर पर देख लीजिएगा, उसके अंदर मैं दूसरी तरह से जो क्वेश्चंस है वो इंशाल्लाह अपलोड कर दूंगा। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।